Hello friends, welcome you all to the next lecture of Python series. आज भी हम बात करने वाले हैं प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट्स के बारे में, जहां पर हम आइडेंटिटी ऑपरेटर के प्रैक्टिकल कॉन्सेप्ट्स को देखते हैं और समझते हैं कि how the identity operator is works. हालांकि हम लोगों ने थ्योरेटिकल लेक्चर में इसको बहुत अच्छे से समझा है, लेकिन फिर भी प्रैक्टिकल एक बार इंप्लीमेंटेशन देखते हैं और देखते हैं कैसे आइडेंटिटी ऑपरेटर वर्क करता है, जैसा कि हमने थ्योरी क्लास में पढ़ा था। लेट्स सी, लेकिन उसके पहले प्लीज़ वीडियो को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकॉन बटन पे क्लिक कर दीजिए। और फिर अपन स्टार्ट करते हैं practical session. So I open this Python IDLE, ठीक है। और यहाँ पर आप देखो, अपन शेल पे इसको रन करके देखते हैं कि how the Python use this identity operator. Identity operator हमने देखा था इज और इज नॉट, है ना, दो आइडेंटिटी ऑपरेटर हमने बात की थी। और मैंने आपको बताया था कि it is only applicable on, sorry, it is not applicable on float and complex, right, ठीक है। तो यहां पर देखो आप क्या बात की थी हमने, suppose there are two object A and B, ठीक। मैं आपको फिर बोल रहा हूं, अगर आप में से कोई भी इस लेक्चर को देख रहा है और बिना थ्योरी क्लास के देख रहा है तो आप लोगों को प्रॉब्लम आएगी, इसलिए इसके पहले इसके थ्योरी सेशन को अटेंड कर लें so that you can easily understand this. इसके जस्ट पहले आपको इसका थ्योरी सेशन मिलेगा, उसको अटेंड कर लीजिए तो आप लोग इसको आसानी से समझ सकते हैं। एंड सी दिस वन, यदि मैंने यहां पर लिखा print A is B, print A is B, so what will be the value I will get here? Obviously बात है मुझे ट्रू मिलना चाहिए, right. Let's see, I will get the result true because both the object is in same location, value same है। अब क्वेश्चन आता है सर एड्रेस सेम है या नहीं, हमें कैसे पता चलेगा? तो लेट्स सी, मैं यहां पर लिखता हूं address of, address of A, ठीक है, और यहां मुझे ए का एड्रेस चाहिए। इफ यू रिमेंबर हमने एक आईडी मेथड पढ़ी है, ठीक, और फिर मैं लिखता हूं address of B, this one, ध्यान देना, address of B and see, इसको देखिए और इसको देखिए, you will get the same address. ये एड्रेस ऑफ ए है और ये एड्रेस ऑफ, सॉरी ये गलती से ए लिखा हुआ है, इट्स अ बी, ठीक है, फिर से कॉपी पेस्ट कर देता हूं मैं, this is address of B, ठीक, और यहां भी लिख देते हैं बी, ठीक। See, this is what the address of A and this is what the address of B, it is the same and that's for the reason you will get the result true here, क्योंकि ए का एड्रेस और बी का एड्रेस सेम है। अब देखो आप, यदि मैं यहां पर लिखता हूं print A is not B, so that I will get result false, क्योंकि ए और बी सेम है। लेकिन अगर मैंने ए को कर दिया 100 और बी को कर दिया 200, अब दोनों के एड्रेस सेम है क्या? नहीं है, क्योंकि दोनों ही अलग-अलग एड्रेसेस वैल्यू है, ठीक। तो सी दिस वन, अब मैं यहां लिखूंगा A is B, so मुझे रिजल्ट मिलेगा फॉल्स। लेकिन अगर मैं लिखूंगा print A is not B तो मुझे रिजल्ट मिलेगा true, because both the object are in different location. पढ़ा था हमने, याद करो, ठीक है, कि मैंने आपको बताया था कि अगर दोनों ऑब्जेक्ट की लोकेशन अलग-अलग है so that you will get different answers. और इस केस में अगर आप आईडी देखोगे, आप देखो प्रिंट, फिर से मैं ये स्टेटमेंट लिखता हूँ प्रिंट, ठीक है, मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ आईडी ऑफ ए, ठीक, आईडी ऑफ ए तो क्या मिल रहा है, और प्रिंट आईडी ऑफ बी, ठीक है, तो क्या मिल रहा है, see this one, one zero one four zero seven one nine zero four five one four eight double five two and this one is seven five two, ठीक, मतलब दोनों के एड्रेसेस डिफरेंट लोकेशन पे हैं क्योंकि दोनों ऑब्जेक्ट ही अलग-अलग है, है ना, पढ़ा था हमने कि both the object are in different location. Okay, अब सेम कॉन्सेप्ट आप देखो एक चीज और, सपोज यहां पर अगर मैं ए की वैल्यू लेता हूं, इसको ध्यान से सुनना, ए की वैल्यू अगर मैं लेता हूं 255, आई टेक बी, चलो 256, ओके 255, ठीक है, and then print A is B, result is true. Again I take A equal to 256, B equal to 256, then print A is B, result is true. But यदि मैं लेता हूं A equal to 257 and B equals to 257, and when I check this result, A is B, obviously बात है ट्रू आना चाहिए, but it is false, it is false. Reason is that ये जो आइडेंटिटी का कॉन्सेप्ट है it is only applicable from 0 to 256, मतलब बाइट टाइप के डेटा के लिए एप्लीकेबल है जिसकी रेंज 0 टू 256 होती है। तो ये ध्यान रखना कि जो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा है कि both two object are in same location, if an object is already exist in the memory, it uses the another object uses the same data, तो it is only applicable from 0 to 256, है ना। यदि मान लो मैंने यहाँ लिख दिया a equal to 300 and b equal to 300, मतलब सारी वैल्यू के लिए ट्रू नहीं है, ठीक है। Print a is b, see this one, result is false, got it. तो ये बिल्कुल ध्यान रखना आप कि दो ऑब्जेक्ट आपको तभी आइडेंटिटी सेम मिलेगी जब उसकी रेंज 0 टू 256 तक होगी, ठीक। लेकिन for string there is not an issue. देखो आप, यदि मैं लिखता हूं a equal to hello, b equal to hello, ठीक है, and then print a is b, This is true and there is no limit, मतलब यहाँ पर आप कोई भी लिमिट की वैल्यू दे सकते हैं, that is not an issue. लेकिन अगर मैं सेम वैल्यू लिखता हूँ फ्लोट के लिए, see this one, a equal to 12.44, b equal to 12.44, and here I can write print a is b, result is false because decimal पर ये कॉन्सेप्ट अप्लीकेबल नहीं है। मैंने पहले भी बोला था आपको कि this concept is not applicable on decimal value. Got it? समझ में आ रहा है आपको? क्लियर है? तो ये अभी हमने देखा आइडेंटिटी ऑपरेटर को लेके कॉन्सेप्ट, जिसको हमने अभी यहीं पे परफॉर्म करके देखा, ठीक। लेकिन अब यहाँ पर अपन बात करते हैं, there are some program which is related with bitwise operator को लेके, there are some program which is related with, मतलब देखिए आप, एक कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था डेसिमल, ऑक्टल, हेक्साडेसिमल वाला, है ना, कि एक Python में जब हम किसी इंटीजर वैल्यू को रिप्रेजेंट करते हैं, so that integer value may be represent in decimal format, octal format, hexadecimal format. मैं आपको कुछ डिफरेंस वाले प्रोग्राम बता रहा हूँ विच इज क्वाइट डिफरेंट, ठीक है। नॉर्मल प्रोग्राम तो आप खुद टाइप करके बनाएँगे क्योंकि बोर्ड पे मैंने आपको प्रोग्राम रन करके बताए, और बाकी इफ एल्स और वाइल लूप के लिए तो हम पूरी लिस्ट ऑफ प्रोग्राम लेके आने वाले हैं। Don't worry about that, we can write multiple program for if else statement, factorial के प्रोग्राम्स रहेंगे वाइल लूप को लेके, and all there are lot of program we will discuss, right. लेकिन ये कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट है जो अक्सर इंटरव्यू में पूछे जाते हैं, and that's for the reason मैं आपको इसको थ्योरेटिकल के साथ साथ प्रैक्टिकल भी बता रहा हूँ। <clears throat> सी दिस वन, यदि मैंने यहाँ पर लिखा a equal to, I take this value a equal to 100, ठीक, या a equal to suppose 13 and print a, है ना, प्रिंट वैल्यू इज, ठीक, और वैल्यू इज ए के बाद हमने यहाँ पर ए की वैल्यू प्रिंट कर दी। मैं आपको ये बता रहा हूँ, सी दिस वन, अभी ए जो आपने लिखा है it is in decimal format, okay, और आपने जब प्रिंट किया तो result always be in decimal format. तो अभी जो रिजल्ट आपको मिलेगा, इसको मैं सेव कर लेता हूँ टेस्ट नंबर सिस्टम के नाम से, and it's in F drive, see this, okay. तो वैल्यू क्या मिली मुझे 13, बिकॉज नंबर जो है वो 13 है। लेकिन आपको याद है जब हमने पढ़ा था O zero zero O, if I can represent any number in with 0 O, that means it is an octal number. And when we print the octal number, result always be in decimal. तो ऑक्टल का डेसिमल पढ़ा था हमने, यही डिजिट ली थी मैंने आपको, देखो वैल्यूज 11, याद है कैसे कन्वर्ट किया था, 3 into eight to power zero plus one into eight to power one. तो दिस इज व्हाट ऑक्टल, कि अगर आप एक नंबर को जीरो ओ से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, so compiler consider it as an octal value. तो ये कॉन्सेप्ट है किस चीज का, actually this is a concept octal to decimal, है ना, ये कॉन्सेप्ट है ऑक्टल टू डेसिमल। लेकिन अब देखो, अब इसमें भी याद है मैंने आपको बताया था, अगर आप ऑक्टल की सीरीज में डिजिट ले लोगे eight, so that it's an error. See this one, invalid digit eight in octal literal, क्योंकि लिटरल वैल्यू, लिटरल वैल्यू है and eight is not allowed here, ठीक है। तो जीरो टू सेवन इसकी रेंज है, so you can take the value between zero to seven. Similarly मैंने आपको बताया था कि दिस इज व्हाट ऑक्टल, लेकिन अगर सपोज मैंने आपसे बोला I want to print binary, binary to decimal, तो बाइनरी के लिए क्या है जीरो बी, तो यदि मैंने लिखा zero B, see this one, one zero one one, तो वन जीरो वन वन किसका बाइनरी है ये आपको पता चल जाएगा, डेसिमल मतलब उसका डेसिमल पता चल जाएगा। आपको फिर बोल रहा हूं, आप इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए प्लीज इसका थ्योरी लेक्चर जरूर देखिए, वहां मैंने बहुत डिटेल में चीजें बात की है, ये तो मैं केवल आपको प्रैक्टिकल रन करके बता रहा हूँ, ठीक है। तो इसका आंसर मुझे क्या मिलेगा, eleven, let's see value is eleven, because binary one zero one one जिसका बाइनरी है that value is eleven. यदि मैं लिख देता हूँ double one double one, it is fifteen, ये वैल्यू इज फिफ्टीन, ओके। तो this is how binary to decimal. अब यदि मान लो आपको मैंने बोला this is not binary, this is not decimal, we are going to write hexadecimal to decimal, ठीक है, हेक्साडेसिमल टू डेसिमल। तो अब मैं यहां पर इसको रिप्रेजेंट करूंगा जीरो एक्स के साथ, एंड जीरो एक्स के साथ हमने नंबर क्या लिखा, suppose hexadecimal number, suppose this is two A, two A, तो two is an A, A means ten. तो इसका आंसर जब आपको मिलेगा तो आप ये ध्यान रखना रिजल्ट तो आपको हमेशा ही डेसिमल में मिलेगा, है ना, क्योंकि कंसोल पे आउटपुट जो आता है वो डेसिमल में आता है। तो this one value is forty two, because the decimal value of two is forty two. पढ़ा है हमने इसको। ए मतलब ten, ten into sixteen to power zero plus two into sixteen to power one, sixteen to power one is sixteen into two thirty two, thirty two plus ten forty two, result is forty two. पढ़ा था, थ्योरी लेक्चर देखो समझ में आएगा, ठीक। तो ये भी हमने देखा octal to decimal, binary to decimal और हेक्साडेसिमल टू डेसिमल का कॉन्सेप्ट, ठीक है। लेकिन अब मुझे ठीक इसके अपोजिट बात करना है, अपोजिट ऑफ दिस थिंग, मतलब नाउ ये भी पढ़ा है हमने, इसको भी कमेंट कर, अब मैं ये कोड कमेंट कर देता हूं ताकि आप लोगों को सेम रिजल्ट बार बार ना दिखे। अभी क्या हो रहा है, सेम रिजल्ट दिख रहा है, इसलिए हो सकता है कंफ्यूजन भी हो रहा होगा आपको। मतलब फाइनल रिजल्ट जो था अपना वो ये वाला था, ठीक। तो लेट्स सी, वैल्यू इज 42। वो तीन रिजल्ट इसलिए मिल रहे थे क्योंकि कोड पूरा लिखा हुआ था, okay. And now it commented. अब मुझे जस्ट अपोजिट बात करनी है। अपोजिट मतलब, अपोजिट मतलब अब मुझे डेसिमल से बाइनरी, डेसिमल से ऑक्टल और डेसिमल से हेक्साडेसिमल देखना है। तो याद है मैंने आपको तीन फंक्शन बनाए थे, bin method, oct method, hex method, right. So now we are talking about Just opposite decimal to binary, मतलब अब मैं चाहता हूँ रिजल्ट मुझे बाइनरी में मिले। क्लियर है? ठीक, डेसिमल टू बाइनरी। तो यदि मान लो we have a decimal number suppose 13, ठीक, अब मुझे इसका बाइनरी चाहिए, तो what should I write? Print binary of a. Binary of a, this bin method is used to print the binary of a number. तो यदि मैंने लिखा binary of a, you will get zero B double one zero one, because zero B is represent a binary value and double one zero one is a binary of 13। तो 13 का जो बाइनरी है वो डबल वन जीरो वन है। गॉट इट? समझ में आ रहा है? वो डेसिमल है तो डेसिमल से बाइनरी में आपको ये नंबर मिल गया। अगर मैं लिखता हूँ 132, you will get the binary of 132। This is one triple zero zero one double zero, this is binary of 132। तो this is the method, bin method पढ़ी थी हमने। ओके, सिमिलरली अगर मैं आपको बोलता हूँ कि I need to print the value from decimal to octal, अगर मुझे डेसिमल से ऑक्टल कन्वर्जन करना है तो डेसिमल से ऑक्टल के लिए suppose you have a decimal number 13, octal के लिए, ऑक्टल के लिए we should go for oct method. Divide by 8 वाला कॉन्सेप्ट याद है? ये डिवाइड वाला कॉन्सेप्ट है, वो मल्टीप्लाई वाला कॉन्सेप्ट जो इसके ऊपर देखा था, मतलब थ्योरी क्लास समझ में आएगा, ऐसा नहीं आएगा। ठीक, थ्योरी क्लास विजिट देख लो एक बार। सी दिस वन 13 का ऑक्टल 0 0 0 ओ 15, तो what is the octal of 13? It is 15। 0 क्यों आ रहा है? Because it's an octal value. Clear है? एक बार आप चीजें प्रैक्टिकली चलते हुए देख लोगे, so you people are confident, है ना। That's why I am just running this code, decimal to hexadecimal. तो यदि आपको डेसिमल से हेक्साडेसिमल कन्वर्जन करना है then just go this method, hex method. Let's see, 13 का hexadecimal zero x D, because 13 is actually D. Zero x तो जो है वो हेक्साडेसिमल के लिए, 13 को हेक्साडेसिमल में डी बोलते हैं। 10 is A, 11 is B, 12 is C, 13 is D. तो this is what your result D. ये जीरो एक्स तो उसका रिप्रेजेंटेशन है एक्चुअली, ये value is representing hexadecimal format. समझ में आ रहा है? So I hope you can understand this concept जो अभी हम बात कर रहे हैं कि हम लोगों ने यहाँ पे कुछ डेसिमल को लेके, मतलब बाइनरी नंबर सिस्टम्स को लेके जितने भी कॉन्सेप्ट देखे थे वो हमने देखे, आइडेंटिटी ऑपरेटर को लेके हमने कॉन्सेप्ट देखा था, हम उसके प्रैक्टिकल एप्लीकेशन की बात कर रहे हैं। तो ये एक बार सब चीज़ें आप थोड़ा सा रन करके देखें, चीज़ें तभी समझ में आएंगी। ठीक है, जैसे मैंने आपको बोला था कि आपको कई बार क्वेश्चन सिंपल सिंपल नहीं पूछे जाएंगे, वो क्वेश्चन थोड़े से घुमा के पूछेगा। ठीक, समथिंग लाइक दिस। मान लो अगर उसने आपसे पूछ लिया print zero x या चलो zero O zero O twelve plus zero X suppose nineteen, what is the addition of this two number? तो आपको समझ में आया ना अब क्या करना है। आपको पहले ऑक्टल से डेसिमल कन्वर्ट करना है, हेक्साडेसिमल से डेसिमल कन्वर्ट करना है, देन एडिशन करना है। सिस्टम तो बता देगा कि रिजल्ट क्या आएगा। अच्छा ओके, पैरेंथेसिस की कहीं दिक्कत है शायद। You can not directly add this, you have to convert this into numbers, and that's why this, but this type of question is asked in interview, so prepare for ये मैंने थ्योरी क्लास में आपको बताए हैं, आप लोगों को बताया है कि how to use this values. You can not directly perform such type of an operation, you need to convert it. ठीक है, तो प्लीज ट्राई करिए इसको, सॉल्व करिए इसको, और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में विद द नेक्स्ट कॉन्सेप्ट।